अगर आप भी एमपी या फिर छत्तीसगढ़ से हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि दोनों ही राज्यों में कल मतदान होने जा रहे हैं और मतदान से पहले आपका जागरूक होना बेहद ज़रूरी है। अगर आपके मन में ख्याल आता है कि आखिर आपका पोलिंग स्टेशन कौन सा है, आप वोट डाल सकते हैं या नहीं, वोटर लिस्ट में आपका नाम है या नहीं, अगर इन सवालों के जवाब आपको चाहिए तो आपको घर बैठे ही आसान तरीका बताते हैं। आपको अपने मोबाइल फ़ोन से 1950 पर कॉल करना है। यहाँ पर जो भी आपसे पूछा जाता है आप बता दीजिए, उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि आखिर आपका वोटर लिस्ट में नाम है या नहीं। अब बात करते हैं, आप वोट करने के लिए जाते हैं और वहां पर आप किसी भी तरह से गड़बड़ी देखते हैं या फिर आपको किसी भी तरह से प्रॉब्लम होती है और आपको कंप्लेन दर्ज करना है, तो इसके लिए 1950 पर आप कॉल कीजिए। यहाँ पर आपसे पहचान पूछी जा सकती है, लेकिन आप अपनी पहचान को गुप्त रखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सी विजिल ऐप का यूज करना है। यहाँ पर पोलिंग बूथ से 20 मीटर की दूरी पर खड़े होकर फोटो या वीडियो आप बना सकते हैं और यहाँ पर कंप्लेन दर्ज करा सकते हैं। 100 मिनट के अंदर ही आपकी समस्या का समाधान यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अब जल्दी से बताते हैं मतदान के लिए दस्तावेज कौन-कौन से जरूरी हैं। आपके पास वोटर आईडी कार्ड होना चाहिए, अगर ये नहीं है तो आधार कार्ड या फिर पासपोर्ट या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पैन कार्ड या फिर मनरेगा जॉब कार्ड। अगर आपके पास इन दस्तावेजों में से कोई भी एक दस्तावेज है तो आप अपने मत का प्रयोग यहाँ पर कर सकते हैं, वोट डालने के लिए जा।